Hello guys, this is Vikas and welcome you to Competitive English. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे will and would के यूज के बारे में। modals पे ये हमारी चौथी वीडियो है। अगर आप बाकी तीन वीडियोज भी देखना चाहते हैं तो आप यहाँ क्लिक करके देख सकते हैं। दोस्तों, would exam point of view से बहुत ही इम्पोर्टेंट है और मोस्टली स्टूडेंट्स को would में कन्फ्यूजन होता है, बट आज की ये वीडियो देखने के बाद would में कभी भी कन्फ्यूजन नहीं रहेगा। तो सबसे पहले हम will का यूज़ देखेंगे जो कि एक दो है, उसके बाद would का यूज़ देखेंगे और लास्ट में हम इनके क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, प्रैक्टिस बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप प्रैक्टिस नहीं करोगे तो कंसेप्ट क्लियर नहीं होगा, चाहे आप कितने भी रूल्स पढ़ लो। ग्रामर सीखने का एक ही तरीका है और वो है प्रैक्टिस, प्रैक्टिस एंड प्रैक्टिस। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मैं जब भी नई वीडियो अपलोड करूं तो आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ फ्रेंड्स इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो चलिए फ्रेंड, हम फटाफट will का यूज़ देख लेते हैं, उसके बाद हम would का यूज़ पढ़ेंगे। तो will का यूज यहाँ पे दिया हुआ है, सेकंड व थर्ड पर्सन के साथ फ्यूचर में will का यूज होता है। सेकंड और थर्ड पर्सन कौन से होते हैं? यू है second person, he, she, it and they, ये होते हैं थर्ड पर्सन। या किसी का नाम हो तो उसके साथ भी हम will का यूज करते हैं। जैसे आप एग्जाम्पल देखिए, पहला एग्जाम्पल दिया हुआ है, he will go to market today, वह आज मार्केट जाएगा। तो यहाँ ही थर्ड पर्सन है तो इसके साथ हमने यूज किया है will. चलिए एग्जाम्पल और देख लेते हैं, she will write a letter, वो एक लेटर लिखेगी। तो यहाँ पे सी के साथ will का यूज किया है because she is third person pronoun, तो यहाँ पे सी के साथ will का यूज होगा। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए, they will watch the movie tonight, वो आज रात मूवी देखेंगे। तो दे के साथ हमने will का यूज किया है जो कि थर्ड पर्सन है। एक एग्जाम्पल और दिया है, you will study English, आप इंग्लिश पढ़ोगे। तो you second person है तो उसके साथ will का यूज हुआ है। चलिए will का नेक्स्ट यूज देख लेते हैं। Will का नेक्स्ट यूज यहाँ पे दिया हुआ है, आई और वी के साथ भी will का यूज होता है, और जब आई और वी के साथ will का यूज होता है तो दृढ़ निश्चय, वादा, धमकी आदि का सेंस देता है। चलिए एग्जाम्पल देख लेते हैं, I will go to market today. अब यहाँ पे आई फर्स्ट पर्सन है, आई के साथ will लगा दिया तो यहाँ पे दृढ़ निश्चय शो हो रहा है कि मैं आज मार्केट जरूर जाऊँगा। तो डिटर्मिनेशन शो करने के लिए यहाँ पे आई के साथ will का यूज किया है, अदरवाइज I के साथ सेल का यूज होता है। चलिए एक एग्जाम्पल और दिया हुआ है, I will lend you money tomorrow. तो यहाँ पे वो प्रॉमिस कर रहा है या डिटर्मिनेशन लगा लो कि मैं तुम्हें कल रुपए उधार दूंगा, यानी यहाँ पे वादे का सेंस आ रहा है, प्रॉमिस का सेंस आ रहा है, तो यहाँ पे आई के साथ will का यूज किया है। जनरली I के साथ शैल का यूज होता है। चलिए नेक्स्ट एग्जांपल है we will play cricket, हम क्रिकेट खेलेंगे। तो यहाँ पे भी डिटर्मिनेशन है, तो वी के साथ भी will का यूज हुआ है। एक एग्जाम्पल और देखिए, we will come to your house tomorrow, हम आपके घर कल आएंगे। यानी ये डिटर्मिनेशन है या प्रॉमिस लगा लो कि जरूर आएंगे, we will come to your house tomorrow. I hope clear हो गया होगा। चलिए अब हम देखते हैं would का यूज। would का फर्स्ट यूज दिया हुआ है पास्ट ऑफ will. Will के पास्ट के रूप में would का यूज होता है। फ्रेंड्स सबसे पहले मैं आपको पूछना चाहूँगा कि would का यूज कहाँ पे होता है, प्रेजेंट में, पास्ट में या फ्यूचर में? तो जो मोस्टली स्टूडेंट्स है वो यही बताते हैं कि would का यूज पास्ट में होता है। बट फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं would का यूज प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर तीनों में होता है। कैसे होता है वो अभी हम देखेंगे। सबसे पहले पास्ट का देख लेते हैं। would का पहला यूज है will के पास्ट के रूप में, जो कि इनडायरेक्ट स्पीच में होता है। जैसे यहाँ पे एग्जांपल दिया हुआ है, my friend said she will go to Mumbai, मेरे दोस्त ने कहा कि वो मुंबई जाएगी। तो यहाँ पे ये डायरेक्ट स्पीच का सेंटेंस है, तो डायरेक्ट स्पीच का सेंटेंस है तो शी के साथ यहाँ पे will का यूज है। बट इसको जब इनडायरेक्ट स्पीच में चेंज करते हैं तो जो will है उसका हम would बना देंगे। तो इसका सेंटेंस बनेगा my friend said that she would go to Mumbai. अगर ये इस तरह सेंटेंस होता तो यहाँ पे अगर will का यूज होता तो वो रॉन्ग होता। इनडायरेक्ट स्पीच का सेंटेंस हो तो हम will को would में चेंज करेंगे। चलिए एक एग्जाम्पल और देख लेते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल दिया हुआ है, she said to me my brother will teach you mathematics. उसने मुझसे कहा कि मेरा भाई आपको मैथमेटिक्स पढ़ाएगा। तो यहाँ पे ये डायरेक्ट स्पीच का सेंटेंस है तो यहाँ पे will का यूज है। जब ये इनडायरेक्ट में चेंज करेंगे तो will को would में चेंज कर देंगे। तो इसका सेंटेंस बनेगा she told me that her brother would teach me mathematics. उसने मुझसे कहा कि उसका भाई मुझे मैथमेटिक्स पढ़ाएगा। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। चलिए would का नेक्स्ट यूज देखते हैं। would का नेक्स्ट यूज यहाँ पे दिया हुआ है पास्ट की हैबिट को शो करने के लिए। देखिए फ्रेंड्स, पास्ट हैबिट शो करने के लिए यूज टू का भी यूज होता है। आप पास्ट हैबिट कह लो या फिर हम कह सकते हैं ऐसा काम जो पास्ट में हमने एक बार ना करके, दो बार ना करके बार बार किया, तो उसको बताने के लिए हम would का यूज करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, अगर मान लो मैं एक सेंटेंस बोल लूँ कि I went to Delhi, मैं दिल्ली गया, तो यहाँ पे वेंट सेकंड फॉर्म का यूज हुआ है, पास्ट है, तो ये मैंने एक बार के लिए बताया कि मैं दिल्ली गया। और अगर मैं ये कहूँ कि मैं दिल्ली जाया करता था तो इसका मतलब ये काम मैंने बार बार किया। तो बार बार जब काम किया तो उसके लिए हम यूज टू का यूज करते हैं या फिर would का यूज कर सकते हैं। चलिए एग्जाम्पल देखिए। अब यहाँ पे एग्जाम्पल दिया हुआ है I would study 4 hours together.
अब इसका मतलब हुआ यहाँ पे कि मैं घंटों तक लगातार स्टडी किया करता था, यानी ये पास्ट की हैबिट शो कर रहा है या ये बता रहा है कि ये काम मैंने बार बार किया है। तो I would study for hours together, यानी मैं घंटों तक पढ़ाई किया करता था। अब इस सेंटेंस को हम इस तरह भी लिख सकते हैं, I use to study for hours together. दोनों का सेंस बिल्कुल सेम है। यूज टू की जगह would भी लगा सकते हैं और would की जगह यूज टू, ये बिल्कुल करेक्ट होगा। चलिए एक एग्जाम्पल और देख लेते हैं। I would wash my clothes every morning. मैं हर सुबह अपने कपड़े धोया करता था, यानी पास्ट की बात बता रहा है, यानी पास्ट की हैबिट लगा लो, ये काम मैंने पास्ट में बार बार किया था। I would wash my clothes every day, तो इसका मतलब हुआ मैं अपने कपड़े हर सुबह धोया करता था। इस सेंटेंस को हम इस तरह भी लिख सकते हैं, I use to wash my clothes every day, मैं अपने कपड़े हर सुबह धोया करता था। दोनों बिल्कुल सेम सेंस है दोनों का। पास्ट की हैबिट शो करने के लिए यूज टू का यूज भी होता है और would का यूज भी होता है। I hope आपको क्लियर हो गया होगा। चलिए नेक्स्ट यूज देखते हैं। would का नेक्स्ट यूज यहाँ पे दिया हुआ है Conditional Sentences में। जब अनरियल कंडीशन दी हुई होती है या इमेजिनेशन दिया हुआ होता है तो हम would का यूज करते हैं। जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल दिया हुआ है, if I were a bird I would fly in the sky. अगर मैं एक पक्षी होता तो मैं आसमान में उड़ता। अब वो यहाँ पे वो पक्षी नहीं है, यानी ये बात रियल नहीं है, अनरियल है, अवास्तविक है, और वो इमेजिनेशन कर रहा है, सोच रहा है अगर मैं पक्षी होता तो मैं भी आसमान में उड़ता। तो यहाँ पे आई के साथ would का यूज हुआ है। चलिए एक एग्जाम्पल और देखिए, if you invited me I would come. अगर आप मुझे इनवाइट करते तो मैं आता, यानी इनवाइट नहीं किया है, अनरियल है, तो यहाँ पे आई के साथ would का यूज हुआ है। या फ्रेंड्स आप इस तरह भी देख सकते हैं, यू के साथ अगर पास्ट सिंपल का यूज हुआ है तो यहाँ पे will का यूज ना होके would का यूज होगा। अगर यहाँ पे फर्स्ट फॉर्म होती तो will का यूज होता, और अगर यहाँ पे सेकंड फॉर्म है तो will की जगह would हो जाएगा। अगर इधर पास्ट हो गया तो इधर will का पास्ट कर दो। Very simple. चलिए एक एग्जाम्पल और देख लेते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल दिया हुआ है, if you were me what would you do. If you were me, अगर आप मेरी जगह होते, what would you do, तो आप क्या करते। अगर आप मेरी जगह होते तो क्या करते। तो यहाँ पे वो मेरी जगह नहीं है, यानी ये अनरियल है, तो यहाँ पे हमने would का यूज किया है सेकंड क्लॉज में। चलिए एक एग्जाम्पल और देख लेते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल है, if I had worked hard I would have passed the exam. अगर मैंने मेहनत की होती तो एग्ज़ाम पास कर लिया होता। अब यहाँ पे हैड प्लस थर्ड फॉर्म है तो इस साइड में would have और वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज होता है, जो कि मैंने कंडीशनल्स में आपको पढ़ाया था। अगर आप कंडीशनल्स की वीडियो देखना चाहते हैं तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, उसमें बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने कंडीशनल समझाए हैं, आप वहाँ से देख सकते हैं।
तो यहाँ पे इस सेंटेंस में भी जो कंडीशन है वो अनफुलफिल है या अनरियल है, क्योंकि मेहनत की नहीं और पास हुआ नहीं। लेकिन वो सोच रहा है अगर मैंने मेहनत की होती तो पास हो गया होता। तो यहाँ पे हमने would का यूज किया है। I hope आपको समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट यूज देखते हैं। यहाँ पे would का नेक्स्ट यूज दिया हुआ है पोलाइट रिक्वेस्ट के लिए। पोलाइट रिक्वेस्ट के लिए would का यूज होता है इंट्रोगेटिव सेंटेंसेज में, बट पोलाइट रिक्वेस्ट के लिए could का यूज भी होता है। चलिए हम एग्जाम्पल देख लेते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल है would you lend me 500 rupees, क्या आप मुझे 500 रुपये उधार देंगे या क्या आप मुझे 500 रुपये उधार दे सकते हैं। बात एक ही है, किसी तरह भी बोल सकते हैं। तो यहाँ पे जब रुपये उधार मांग रहा है तो जो ये would है ये पोलाइट रिक्वेस्ट शो कर रहा है। अब यहाँ would की जगह अगर हम could भी लगा दें तो भी बिल्कुल करेक्ट होगा। would और could दोनों का यूज पोलाइट रिक्वेस्ट के लिए होता है और हम आपस में इनको इंटरचेंज कर सकते हैं। बस इनमें थोड़ा सा डिफरेंस यही होता है कि जो would है वो could से थोड़ा सा ज़्यादा पोलाइट होता है। बाकी हम इनको आपस में would की जगह could और could की जगह would लगा सकते हैं इंट्रोगेटिव सेंटेंस में पोलाइट रिक्वेस्ट के लिए, कोई खास अंतर नहीं होता है। चलिए एग्जाम्पल और देख लेते हैं। Would you help me, क्या आप मेरी मदद कर सकते हो। तो यहाँ पे पोलाइट रिक्वेस्ट के लिए हमने would का यूज किया है। और इसी सेंटेंस को हम could say भी बोल सकते हैं, could you help me, तो भी सेंस सेम होगा, क्या आप मेरी हेल्प कर सकते हो। दोनों पोलाइट रिक्वेस्ट शो करते हैं। चलो आपको समझ में आ गया होगा। चलिए आगे देख लेते हैं। आगे would का यूज़ दिया हुआ है प्रेफरेंस एंड विश, यानी इच्छा या पसंद या प्राथमिकता के लिए हम would का यूज करते हैं। चलिए एग्जाम्पल देखिए ताकि आपको समझ में आए। पहला एग्जाम्पल यहाँ पे दिया हुआ है I would rather die than beg, मैं भीख मांगने की बजाय मरना पसंद करूँगा। तो यहाँ पे प्रेफरेंस की बात हुई है, तो प्रेफरेंस के लिए हमने would का यूज किया है। और यहाँ पे कंपैरेटिव डिग्री का यूज हुआ है और कंपैरेटिव डिग्री में प्रेफरेंस के लिए would के बाद रेदर या सुनर का यूज होता है। चलिए एक एग्जाम्पल और देखिए। नेक्स्ट एग्जाम्पल है he would rather die than tell a lie, वो झूठ बोलने की बजाय मरना पसंद करेगा। तो यहाँ पे भी प्रेफरेंस का या पसंद की या प्राथमिकता की बात हुई है, तो यहाँ पे would का यूज किया है हमने। चलिए एक एग्जाम्पल और दिया हुआ है I would like to have a cup of tea, मैं एक कप चाय लेना पसंद करूँगा या मैं एक कप चाय लेना चाहूँगा। तो यहाँ पे विश की इच्छा की बात हुई है कि मेरी एक कप चाय पीने की इच्छा है, तो इच्छा के लिए हमने आई के साथ would का यूज किया है। चलिए एक एग्जाम्पल और दिया है I wish I would pass the exam, I wish, wish का मतलब इच्छा, यहाँ पे ये इच्छा कर रहा है कि मेरा एग्ज़ाम पास हो जाए। I wish I would pass the exam, काश मेरा एग्ज़ाम पास हो जाए, या मेरी इच्छा है कि मेरा एग्ज़ाम पास हो जाए। तो यहाँ पे विश के लिए हमने आई के साथ would का यूज किया है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अब हम प्रैक्टिस करते हैं क्वेश्चंस की। तो यहाँ पे आपको बताना है will का यूज करें या would का यूज करें। तो आपके सामने फर्स्ट क्वेश्चन है, if you work hard you फिर ब्लैंक है गेट सक्सेस। अब देखिए फ्रेंड्स, जो if clause है इसमें वर्क हार्ड यानी फर्स्ट फॉर्म का यूज हुआ है, और जो फर्स्ट फॉर्म का यूज हुआ है तो जो सेकंड क्लोज है इसमें हम would का यूज ना करके हम यूज करेंगे will. तो इसका सेंटेंस बनेगा if you work hard you will get success, अगर आप मेहनत करोगे तो सफल हो जाओगे। तो यहाँ पे फर्स्ट फॉर्म है यानी प्रेजेंट टेंस है, तो यहाँ पे हम will का यूज करेंगे ना कि would का। अगर यहाँ पे सेकंड फॉर्म होती तो हम would का यूज करते। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए। नेक्स्ट एग्जाम्पल दिया हुआ है I wish फिर I be the prime minister of India, काश मैं भारत का प्रधानमंत्री बन जाऊं। तो यहाँ पे इच्छा के लिए हम यूज करेंगे would. तो इसका सेंटेंस बनेगा I wish I would be the prime minister of India. चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए। नेक्स्ट एग्जाम्पल यहाँ पे दिया हुआ है सी फिर ब्लैंक है रेदर गो then stay, वो ठहरने की बजाय जाना पसंद करेगी। प्रेफरेंस की बात है तो प्रेफरेंस के लिए हम यूज करेंगे would. तो इसका सेंटेंस बनेगा she would rather go than stay, वो रुकने की बजाय जाना पसंद करेगी। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल दिया हुआ है he said my brother फिर ब्लैंक है buy a new car today, उसने कहा मेरा भाई आज एक नई कार खरीदेगा। तो यहाँ पे ये डायरेक्ट स्पीच का सेंटेंस है। जब इन्वर्टेड कॉमा के अंदर सेंटेंस हो तो हम would का यूज़ ना करके will का यूज करेंगे। तो यहाँ पे सेंटेंस बनेगा he said my brother will buy a new car today. अगर इसको इनडायरेक्ट स्पीच में चेंज करें तो will को हम would में चेंज कर देंगे। तो I hope आपको ये सभी समझ में आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आपको कोई कन्फ्यूजन है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना, मैं जल्द से जल्द रिप्लाई देने की कोशिश करूँगा। So thanks for watching this video, bye bye.